Hi boys and girls, welcome to Hawk Creation. तो फाइनली emiway bantai ने अपना rehem ट्रैक ड्रॉप कर दिया है। तो इस ट्रैक में emiway bantai ने डायरेक्ट diss किया है krsna को, क्योंकि krsna ने अपने no mercy ट्रैक में emiway पर शॉट लिए थे। तो no mercy मींस होता है कोई दया ना करना, और उसमें krsna ने शॉट ले लिए emiway पर, तो मतलब krsna ने कोई रहम नहीं दिखाया और सब कुछ बोल दिया। मर्सी को उर्दू लैंग्वेज में rehem बोलते हैं, तो emiway ने भी rehem नाम का ट्रैक बना दिया, जिससे emiway ये जवाब दे रहे हैं कि मैं अभी rehem वाले मोड में हूँ और अगर मैंने no mercy दिखाई तब आप दूसरा वाला emiway देखोगे। तो इस वीडियो में हम emiway के rehem ट्रैक का ब्रेकडाउन करेंगे और पर्सनली मुझे ये ट्रैक कैसा लगा एक अपना ओपिनियन शेयर करेंगे। तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर दो।
नो मर्सी रूथलेस नो दर्जी, फाड़ू ना तेरी मर्जी, चलेगी मांगे मर्सी।
अगर तुम no mercy हो तो मैं हूँ रूथलेस। रूथलेस मतलब कि मैं भी दया नहीं खाता, निर्दयी हूँ और साथ ही साथ खतरनाक भी हूँ, क्योंकि emiway ने रूथलेस ट्रैक एक साल पहले ही बना दिया था। तो मैं तुम्हारी मर्जी को फाड़ूंगा और इस बीच कोई दर्जी नहीं होगा जो सिल सके, तब तुम मांगोगे मुझसे दया की भीख।
का मैं चरस तो स्मोक मांगे ये चरसी, जोक मारे ये नोक मारे से फर्जी।
मतलब एक नशेड़ी को जब चरस की लत लग जाती है तो वो बार बार बस चरस मांगता है। तो इनको अब मेरे स्मोक की लत लग चुकी है और इनको अगर मैं फेम ना दूं तो ये चरसी की तरह मेरे फेम के लिए पागल हो जाते हैं और मेरी पेन की नोक नकली लोगों को ही मारती है।
थोड़ा फेम मिला हुआ इन्हें फेम,
थोड़ा फेम इनको जो मिला है वो इनका वहम है, मतलब ये अंधकार में जी रहे हैं। अभी फेम देखे कहाँ है ये,
मैं तो लेता इनकी damn वैम बैम, thank you ma'am.
और मैं इनकी लेता हूँ। और लेने के बाद thank you ma'am इसलिए बोला क्योंकि emiway ने krsna का नाम पिंकी रखा है।
हर बार क्यों जाते इनके प्लान, इनके फैन सारे कॉम्प, इन्हें चाहिए मुझसे रैम।
इनके सारे प्लान बेकार हो जाते क्योंकि इनके फैंस कॉम्प है, मतलब कि बॉट हैं, और उन बॉट को जमा करने के लिए krsna को emiway से चाहिए रैम। रैम वही मोबाइल वाली रैंडम एक्सेस मेमोरी।
ऑर्गेनिक को ऑर्गेनिक मैकेनिक में मैं ग्रीस दे रहा, होटल पे लौंडे बैठे यहाँ फारिक है।
मैं ऑर्गेनिक हूँ और मेरे पास ज्ञान का भंडार है और मैं रैप की मशीन हूँ और मैं ग्रीस दे रहा होठों पे, साइकिल वाली ग्रीस मत समझ लेना, डबल मीनिंग है क्योंकि होठों पर दी जा रही है इसलिए व्हाइट ग्रीस की बात हो रही है। और लौंडे बैठे यहाँ फारिक हैं, फारिक उर्दू का वर्ड है जिसकी यहाँ पर दो मीनिंग है। एक तो अब व्हाइट ग्रीस को देने के बाद मैंने वो अलग कर लिया और दूसरा कि ये लोग आइडल की तरह बैठे हैं क्योंकि ज्ञान का भंडार तो मेरे पास है, ज्ञान का भंडार मतलब व्हाइट की टंकी भी मेरे पास है और स्किल्स भी। और ये आइडल वाली बात I don't know किस पर बोली है, एक तो हसल के जजेस पर या फिर krsna को, क्योंकि गौश मानते हैं krsna को अपना आइडल, और गौश पर भी हो सकता है क्योंकि ज्ञान emiway पास था और वो हसल में चले गए।
मानेसर में भी मारे दम, we the best जैसे खालिद हम।
तेरे वाली दम फ्लेक्स तेरे ना वैलिड है, यंग दम एंड ब्रोक हाँ रैप से सारे खालिद है।
तेरे वालिद हम यानी आपके पिताजी हम हैं, और ये जो तुम्हारे फ्लेक्स हैं, ये जो तुम फ्लेक्स करते हो ये यहाँ पर वैलिड नहीं है, अलाउ नहीं है। ये यंग दम और ब्रोक जो है ये सब खालिद हैं, खालिद सॉन्ग का नेम है और यंग दम और ब्रोक आर्टिस्ट है और ये सब खालिद हैं। मुस्लिम रिलीजन में खालिद इब्ने अल वलीद जो थे वो अनडिफीटेड थे, तो उन्हीं का रेफरेंस दिया गया है कि वो सब यंग दम और ब्रोक अनंत अमर हैं।
खत्म सारे जंग सारे या अब नकारे जंग, धुआं उड़ाते आ रहे हम दिल्ली में दिखते तारे कम।
खत्म करा था मैं छोरे छोड़ के भागे जंग, धुआं उड़ा रे बारे हम उसी वजह सितारे कम
मतलब मैंने इसको हरा दिया था तभी ये भाग गए डिस बैटल से, क्योंकि krsna ने कहा था कि खत्म सारे जन मतलब सब लोग खत्म हो गए हैं। ये अपनी हार को नकार रहे हैं क्योंकि हम धुआं उड़ा रहे हैं, और धुआं का यहाँ दो मतलब है, एक तो जब जंग होती है तब उड़ता है धुआं और दूसरा जब शो होता है तब उड़ता है। और दिल्ली में तो वैसे भी फॉग रहता, अब पता नहीं वो फॉग है या पॉल्यूशन, और इस वजह से तुमको स्टेज पर खड़ा स्टार नहीं दिख रहा है। और इसके बाद emiway ने सारे गामा पाधा नीसा करके बताया।
नजर आ रहे हमारे दम पे चलना चाह रहे सारे, अब गामारे जैसे बारे अब
नॉर्मल बाज है, समझ आ ही गया होगा।
मेरे गाने लगाए इतने रैपर्स को काम पे लगता, अपने नाम से चला रहा मैं या कारखाने।
कमारे सारे हमारे रम लोंडे ला रहे हम, गेम में स्पिरिट संभाले हम,
तो krsna ने कहा था कि मेरे गानों पर इतने रैपर्स को लगाए हैं जो सब diss किए जा रहे हैं। krsna बंटाई रिकॉर्ड्स के रैपर की बात कर रहे थे। तो emiway बोले कि धन पैसा सभी कमा रहे हैं और कमा कर ये रम मारते हैं। रम मतलब वाइन, और रैप गेम में हम स्पिरिट संभाले हैं, मतलब अपनी स्पिरिटिंग मोड में हैं,
मारे हम इनकी आत्मा शांति भी तो दिला रहे हम,
मतलब इनकी आत्मा को भी हमने मारा और आत्मा को शांति भी हम ही दिला रहे हैं।
अच्छे से बीफ तो जा रहे हम, पटी जब पधारे हम, डीमन टाइम ये चार एम।
मतलब ये जब बीफ में आते हैं तो ऐसे लगते हैं जैसे कोई बच्चा हो, इसीलिए हम जा रहे हैं, हमें बच्चे से बीफ नहीं करनी। और डेमन टाइम ये है चार ए एम, मतलब तीन से चार का टाइम वो टाइम होता है जब भूत प्रेत को प्रकट किया जाता है और अपनी शक्तिशाली होने का आभास कराया जाता है। तो मैं अपने डेमन टाइम में हूँ, भाग जाओ वरना मैं सबको काबू कर लूंगा।
हर एक गाने में ये लेते मुझ पे शॉट्स, क्योंकि मैं ही एक जरिया जिससे बढ़ता इनका बैंक का बैलेंस।
सिंपल बात, क्योंकि बिना शॉट के व्यूज नहीं आते, इसलिए तभी ये हर में शॉट लेते।
ग्राइंड दैनिक इनके कहने पे ना सीखूं मैं,
लो ये लगे किल शॉट, क्योंकि डिसोबीडिएंट किड्स सारे आके सीखे यहाँ से मैनर्स।
मतलब फ्लो मेरा ऐसा जैसे लगे ये किल शॉट, अपने फ्लो को एक शॉट की तरह मार रहे हैं। और किल शॉट एमिनेम ने एम जी के को diss भी किया था, इसलिए सेम थंबनेल भी है, उसी का रेफरेंस दिया है। और ये मेरे आदेश का पालन करने वाले बालक मेरे से सीखते हैं मैनर्स।
मेरे लॉन्ग हेयर रोजी मेरा स्टाइल देखो, करवा रही है ब्लॉन्ड हेयर, सोचे खुद को मौसम मैदस।
मतलब मेरा लॉन्ग हेयर देखो और ओजी स्टाइल देखो, ये कलर करवा रहे अपने बालों में, सोच रहे ये लगेंगे Marshall Mathers. Marshall Mathers Eminem का रियल नेम है और krsna ने अभी हाल ही में अपने हेयर में कलर करवाया है जैसा एमिनेम का है। और कलर के मामले में krsna अभी काफी ट्रोल भी हुए थे, सब krsna की लाइन krsna को चिपका रहे थे कि ये रंगीन जलपरी बाल वाले,
मैं करा रस कॉपी एम कॉपी, उतना भी मैं काबिल हूँ तो खुद के लिए मैं खुश हूँ ब्रदर।
जो मेरी इंस्पिरेशन है और जिससे मैं सीखता हूँ, अगर मैं उसको कॉपी करता हूँ तो मैं अपने लिए खुश हूँ।
आए थे मुंबई मुझसे खुद से आके मिले, माइक पे फेले सामने मेरे बेटा कोई भी माइक पे फेले।
मतलब krsna आए थे मुंबई और आकर emiway से मिले और मुंबई से दिल्ली तक वाला गाना बनाने के बारे में बातें की और ये यहाँ आकर फैल गए, लेकिन मेरे सामने कोई भी माइक पर ये फेल है। और ये एक्यापेला वाली राइम स्किल आपको आगे पता चलेगी।
मैंने मंडेला हर बारी बंटा जब आता तो पहला मैं आके पहला, बीट भी नहीं मिला तो जाओ आके पहला, तू आके पहला, क्या है वो खड़ा मैं आखिर में आके भी बैठेला पहला।
इनकी आंखों से ना आंखें मिले, जब ये आके मिले तुझे आके पेले, आका पहला आके ले ले बूम।
वर्ड प्ले करना चाह रहे हैं ये केले, आका पहला आके पहले आके पहले मुंह में ले ले बम बम गिरेगा।
एक्यापेला अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं कि एक्यापेला वो होता है जिसमें आपको अपने वर्ड के लास्ट में एल लगाना होता है बिना म्यूजिक और अनअकम्पनीड वॉइस के। तो emiway ने अपने king of Indian hip hop में किया था। फिर krsna ने ये बताया कि तुमने एक्यापेला का यूज किया है, बट emiway ने जब किया तो उनको मालूम था तभी न किया। तो अब emiway ने मजा लेकर बूम बूम चाउ कर दिया।
बेटा इधर चलता बूम नहीं, इनके जैसे भाड़ोतरी को देते इधर रूम नहीं, झूम नहीं।
मतलब इधर आपका बूम शोर नहीं चलेगा। और बडोतरी मीन्स किराएदार जो रेंट पर रूम लेकर रहते हैं। तो emiway कह रहे कि krsna इंडिया के नहीं है, इसलिए पूरा हिंदुस्तान में ये किराएदार है और इनको हम यहाँ रूम देते नहीं।
पाएगा खाएगा जाएगा भाग लाएगा मेरे लिए सब बचाएगा, खून तुझे
अगर सामने आएगा तो मार खाएगा और भाग जाएगा, और तुम मेरे लिए सब्सक्राइबर लाओगे फिर तुमको मेरे से बचाएगा कौन।
बात तू चाहेगा मचाएंगे लेके बिना मचाएगा मनचाएगा तेरा मेरी जगह ना मिल पाएगा
मतलब तुमने मेरा फेमस वाला मचाएंगे टाइटल लिया, फिर भी तुम मेरी तरह फेमस नहीं हो पाए, तुम मेरी जगह नहीं ले सकते।
नटाएगा and they be में तो खड़ा लाएगा।
ना ये टाइगर है और ये झूठ बोल रहे हैं, लाइन लाइन की तरह प्रोनाउंस हो रहा है, तो मतलब ना ये टाइगर है ना ये लाइन है, ये सब बस झूठ बोल रहे हैं और मैं तो यहाँ खड़ा हूँ जैसे लाइगर।
बार मेरा बुला तो दोबारा से मैं लाएगा।
यहाँ पर krsna की मिमिक्री करते हुए, अगर ये मेरा बाज भूले तो मैं फिर से लाऊंगा अपने बाज।
टाइट बार से कभी ना करूँ लूज में, दे रहे मुझे है गाली तो करूँ इन्हें अब्यूज में।
मेरे टाइट बाज है, मैं इन्हें कभी हल्का नहीं करता और तुम मुझे गाली दोगे तो गाली खाओगे।
मोटिवेशन बना के ये मोटिवेशन करा के आ रहे हैं सॉफ्ट रैपर when बार दूंगा ब्रूज में।
मतलब krsna ने अपने पॉडकास्ट में खूब मोटिवेशन वाली बातें कही थी और एमीवे बोल रहे कि ये बॉडी फेशियल करा के सॉफ्ट रैपर आ रहे हैं, मैं इनको वेन बाज दूंगा ब्रूस की तरह। देखो यहाँ पर ब्रूस वेन का बहुत अच्छे से यूज किया गया है। एमीवे लिल वेन के फैन है और ब्रूस वेन बैटमैन मूवी का कैरेक्टर है, तो लिल वेन की तरह उनके बाज होंगे जो लगेंगे तो ब्रूस वेन की तरह।
जमीन आसमां का फर्क अपने व्यूज में, ये शॉर्ट्स ले रहे ताकि आए धाकड़ के न्यूज में।
और इनके व्यूज और मेरे व्यूज में बहुत फर्क है और ये शॉट लेते हैं ताकि हर न्यूज चैनल पर इनकी फोटो दिखाई देती रहे।
नहीं ये मेरे लाइक कैसे करूँ इनसे fight, fake gangster on the mic, softy बने इंटरव्यूज में।
और ये मेरे लायक नहीं है, कैसे करूँ इनसे लड़ाई, माइक पर गैंगस्टर बनते हैं और जब इंटरव्यू देते हैं तो सॉफ्ट बन जाते हैं।
देखे कारनामे हम न कभी हार माने, पीछे चार बातें आगे आके आठ बाने।
बार बार क्यों आ जाते हैं ये मार खाने, सीख दे रहा क्योंकि आदत इनका बाहर खाने।
बार बार क्यों आ जाते हैं ये मार खाने, मैं इनको अपना डैश दे रहा हूँ क्योंकि इनको आदत है बाहर खाने की।
इनका करियर को खड़ाला मेरे चार गाने, मुझसे सड़े ऐसा लगे कलम इनका खार खाने।
इनके करियर को मेरे चार गाने ने खा लिया और इनकी पेन मेरी सक्सेस से खार खाती है।
कारखाने कैसे चलाएंगे चार जन, ये दो दिन ये व्यूज में चार लाख नहीं मार पा रहे।
मतलब अपना ये कलमकार कैसे चला पाएंगे ये चार जन, raftaar, krsna कर्मा और अंकित खन्ना। बट कर्मा तो लेफ्ट हो चुके हैं और no mercy ट्रैक जो आया था उसने दो दिन में चार लाख व्यूज भी कंप्लीट नहीं कर पाए थे।
और ये बोलेंगे कि दुनिया इनसे चलती है, मैं दूंगा किल शॉट तो भेजे के सीधा आर पार है।
और एमीवे कह रहे कि इनको लगता है कि इनसे दुनिया चलती है, मैं दूंगा इनको एमिनेम की तरह किल शॉट जैसे उसने एमजीके को दिया था। और यहीं पर एंड हो जाता है diss track एमीवे का। तो अब अपने ओपिनियन की बात करें तो ये diss तीन दिन के अंदर निकाला गया है और काफी सही था, लिरिकल था। कुछ चीजें एमीवे ने ऐसी बताई जो वो पहले कर चुके थे और लोग अब कर रहे हैं और वो सब कुछ सीख कर बैठे हुए हैं। बस पब्लिक को जो चाहिए रहता है बस वो वही ड्रॉप करते हैं। बट गुड बॉय सॉन्ग तो okay okay sorry, thanks for watching.